नमस्कार बच्चों, मैं विजे कुमार सेन, आप सभी का एक बार फिर नवभारती स्टड़ी सर्किल में, नवभारती पप्लिक स्कूल में आपका स्वागत करता हूँ और आज हम चैप्टर फर्स्ट कॉमर्स सेक्षन क्लास इलेवन्थ की बात कर रहे हैं कक्षा 11 वानित जिवर्ण का चैप्टर फर्स्ट की बात कर रहे हैं चैप्टर एक की बात कर रहे हैं और फर्स्ट चैप्टर जो है, फर्स्ट चैप्टर में आज का जो हमारा टॉपिक है आज का हमारा टॉपिक है पेशा, व्यावसाय और नोकरी इन तीनों में क्या अंतर है पिछले वीडियो में हमने व्यावसाई को समझा कि व्यावसाई क्या है व्यावसाई के बाद हमने पेशा को समझा कि पेशा क्या है पेशा के बाद हमने रोजगार को समझा कि रोजगार और नौकरी क्या होती है उसकी क्या विशिष्टा में होती है और आज हम जो बात करेंगे वो बात करेंगे इन तीनों के अंदर क्या क्या अंतर है सबसे पहले हम बात करेंगे कि किस बेश फे अंतर दिया लिया है इस टौपिक को पढ़ने के बाद आप बिलकुल व्यावसाय पेशा और रोजगार के सब्सक्राइब करते हैं कि किस आधार पर उनमें अंतर किया गया है सबसे पहला बिंदू हैं कमेंस्डमेंट और कमेंस्मेंट का मतलब होता है कि देखें जिए बिजनिस के अगरम प्रारंब की बात करें तो बिजनिस को कोई ह्यक्ती कर सकता है साधारण सी कानूनी कारवाई करके सम लीगल फॉर्मल्टीज होती है उन लीगल फॉर्मल्टीज को कम्प्लीट करके कोई भी व्यक्ति कारवार शुरू कर सकता है क्लियर लेकिन आगर हम बात करें ये तो था बिजनिस के बारे में अगर हम बात करें प्रोफेशन की, तो प्रोफेशन में ऐसा नहीं है, कि कोई भी व्यक्ति प्रोफेशन शुरू कर दे, नहीं, कोई भी व्यक्ति प्रोफेशन शुरू नहीं कर सकता, क्यों नहीं कर सकता, क्योंकि प्रोफेशन के लिए आपके पास एक प्रमान पत्र होना ज अमदिदिकारी से अगर्ष शुरू करने के अनुमति मिल जाती है, तो आप शुरू कर सकते हैं, बात करें, क 선택 करें, कि बात करें, कि अगर्रक्राइब करने कि सborg करने की आतू, आउशकता नहीं पड़ती नौकरी के लिए किसी प्रकार की प्रमान पत्र की आउशकता नहीं पड़ती बस आप लीगल हूं आप काम करने में सक्षम हूं ठीक है तो यह तो था सबसे पहला विंदू हमने बात की कमेंस्मेंट और प्रारण सेकेंड पॉइंट हम बात करें नेचर आफ वर्ग नेचर आफ वर्ग की बात करें कारित की प्रकर्ति की बात करें सबसे पहले अगर हम व्यावसाई की प्रकर्ति की बात करें कि व्यावसाई की प्रकर्ति कैसी है तो देखो व्यावसाई क्या है बिद्निस में होता है का लेंदेन होता है लेकिन प्रोफेशन में प्रोफेशन में वस्तों का लेंदेन नहीं आपके तु सेवाओं का लेंदेन होता है ठीक है जबकि नौकरी में नौकरी में भी व्यक्ति सेवा का लेंदेन करता है ठीक है अपनी सेवाएं किसी को प्रदान करता है वह कोई को बिना investment के निवेश के व्याषा नहीं चल सकता गवर को बिजनिस के स्टार्टिंग ही capital से होती पूनजी सी होती तो सबसे ज्यादा पूंजी में तो निवेश होता है वो बिजनिस में होता है बात करें प्रोफेशन में प्रोफेशन में बिजनिस की तुलना में कम निवेश होता है ठीक है और बात करें सर्विस की तो सर्विस में बिल्कुल भी निवेश की आवशक्ता नहीं होती कता ही आवशक्ता नहीं होती सर्विस के यहां पर पूंजी लगेगी जहां पर निवेश होगा महां पर रिस्क भी होगी जहां पर पूंजी ही नहीं लगेगी तो रिस्की कैसी होगी अब बच्चों बसाँ पूंजी कहा नहीं लग रही तो हमें पता है कि पूंजी नौकरी में नहीं लग रही और पूंजी अगर नौकरी में नहीं लग रही तो नौकरी में रिस्की भी नहीं है सीदी सी बात है दूसरे तरह हम बात करें सबसे ज़्यादा पूंजी कहा लगती पूंजी के आवशकता कहा होती है तो आपको पता है कि रिस्क भी सबसे ज्यादा बिजनिस में होती है इसलिए तो कहता है कि प्रॉफिट क्या है तो प्रॉफिट जो है वह आप क्या सब्सेयम नारी कि नेके बढ़ार घृष कहें जाते किसमें प्रॉफिषन की पूंजी का निवेश भी नामात्र का होता है तो यहां पर रिस्क भी क्या है नामात्र की है आगे बात करें क्वालिफिकेशन योगता की बात करें तो विजनिस के लिए व्यक्ति के अगर योगता की बात करें तो कोई जरूरी नहीं कि व्यक्ति पड़ा लिखा हो उसके लिए कोई क्वा सब्刦गार की कोई योकिता ऑउशकता नहीं सिर्फ इसके अंदर टैलेंटेट्यड माइड होना चाहिए अ है बात कर लए कि फ्रोफेशन के लिए तो प्रुफेशन के लिए संभंधित प्रोफेशन से आप जिस भी प्रोफेशन में जाना चाहते है特別 प्रॉफेशन से संबनित आपके पास में डिरी आपके पास में qualification आपस education होने जरूरी है। अगर इचिक on qualification नहीं है तो आप professional काम नहीं कर सकते हैं। आथ करें सर्विस के से लिए भी qualification according to work जैसा काम होता है उसके according राविंग क्वालिफिकेशन चीह ज्यादा तर सर्विस के लिए है नॉर्मल जो उसके रिखियर होती है लेकिन आप किसी अच्छी नौकरी करना चाहता है किसी गौर्बंट जब में जाना चाहते हैं ठीक क्योंकि नौकरी तो आर एस ऑफिटर की भी यहां पर मैं कहना चाहूंगा कि नौकरी के लिए according to work education की qualification की आवशक्ता पढ़ती है ठीक है बाकि एक चप्रासी है एक जो बाई जो काम करती है वो भी नोकर है उसके लिए कोई education की आवशक्ता नहीं है लेकिन एक आरेस ओफिसर है एक आयेस ओफिसर है तो भी नोकर है वो भारत सरकार के हैं उनके लिए qualification education की आवशक्ता पढ़ती है according to work चींबार करेंmbare ऑजब्चतिव की उद्देश्य और प्रॉट्ट के लिए काम करते हैं बिजनिसमें या बिजनिस का उद्देश है और न प्रॉफिट कैसे क्रसिजा एउसका पहला उद्धिश और प्रॉफिट के लिए काम में अं proprio सर्विस देना ठीक है प्लस प्रॉफिट दोनों देशी काम करते है सर्विस मोटिव भी काम करता है और प्रॉफिट मोटिव भी काम करता है लेकिन अगर बात करें सर्विस के लिए तो यहाँ पर यहाँ पर रेमुनरेशन मोटिव है यहाँ पर जो है वो तो आर्म इंकम मोठव करता है और सेलरी काम करता है वेतर के लिए काम के जाता है यहाँ पर सर्विस मोटव तो नहीं बात करें वह बीजनिस में कोई की निड़ नहीं होती है विदरियस में किसी परकार की आचार सहीता की आवशक्ता नहीं होती हैर प्रोफे adjustments के अलगемсяर अधकर लेकिन अगर हम बात करें सर्विस की तो सर्विस में जो समझोता जो होता है एग्रिमेंट जो होता है एमप्लोय के बीच में और एमप्लोई के बीच में जो समझोता होता है वही समझोता ही कौन अफ कंडक्ट होता है तो बच्चो एक बार आप इन सभी को तो डिफरेंस अमाउं बिजनीस प्रोफेशन्स एंड एम्प्लोइमेंट बैसिस ऑफ डिफरेंस मैंने जो बैसिस लिखें इनको लिखें इनको एक बार चाप लें और इनके आधार पर आप खुद भी तेहर करें कि यस आगर आपने मेर वाट इस बिजनीस वाट इस प्रोफेशन एंड वाट इस सर्विस और उसी के विस पे आपट फ्रेंस इस दी हुए हैं तो उम्मीद करता हूं आपको जरूर समझ में आया होगा फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ एक नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए जैहिन ज जाया मेरत